तो हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel MSKBM institute में दोस्तों। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोग सभी स्वस्थ होंगे और बहुत अच्छे से अपने बोर्ड प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ठीक है। तो आज मैं आपके लिए लेक्चर नंबर थ्री जो कि Properties of dot product है उस पर मैं आप लोग को आ, कुछ प्रॉपर्टीज़ बताऊंगा और उससे रिलेटेड क्वेश्चन करवाऊंगा दोस्तों। तो चलिए समय को ज़ाया ना करते हुए हम लोग अपने अगले नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं और चलिए हम लोग Properties of dot product में देखते हैं कि क्या क्या प्रॉपर्टीज है उसके बारे में क्या जानेंगे। तो चलिए सबसे पहला प्रॉपर्टी क्या बोलता है, देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। पहला प्रॉपर्टी ये बोलता है A dot B equal to B dot A, मतलब ये कौन से प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है, कौन से लॉ को फॉलो कर रहा है। तो हम लोग बोलेंगे ये फॉलो कर रहा है आपका कम्यूटेटिव लॉ को। किसको फॉलो कर रहा है? Commutative law. क्यों कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो कर रहा है? जस्ट रिवर्स करने पे दोनों वैल्यू बराबर हो रहे, ए डॉट बी बराबर बी डॉट ए। तो ये Dot Product में होता है, ठीक है। आपको ये ध्यान में रखना, ए डॉट बी लिखो या बी डॉट ए लिखो, दोनों बात बराबर है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। अगर सेम Vector को उसी Vector के साथ अगर आप Dot Product करते हो, मतलब ए डॉट ए करते हो, तो ये क्या होने वाला है, मॉड ए का होल स्क्वायर, मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ ए का होल स्क्वायर हो जाएगा। अगर मैं इसी प्रकार अगर ये बोलूं कि ए प्लस बी सपोज करिए, यहाँ पे ए प्लस बी एक Vector है, ए प्लस बी एक Vector है, और फिर से मैं ए प्लस बी को उसी के साथ Dot Product कर दूं, तो मैं यहाँ पे ये बोलूंगा mod of A plus B का होल स्क्वायर। ये याद रखिएगा, ये ध्यान दीजिएगा, ये आपके क्वेश्चन में बीच में बहुत बार यूज होंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग अगला देखते हैं, थर्ड प्रॉपर्टी क्या बोलता है, ठीक है। थर्ड क्या बोलता है दोस्तों, थर्ड बोल रहा है ए डॉट और ब्रैकेट में आपके पास बी प्लस सी है, तो ये डिस्ट्रीब्यूट कर दे रहा है ए डॉट बी और प्लस ए डॉट सी। दिख रहा है ना कैसा ये डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो आसानी से हम लोग जिस तरह से मल्टीप्लाई करते हैं अंदर में, ठीक है, वैसे ये आसानी से मल्टीप्लाई होके बाहर हो जाएगा, ठीक है। A dot B plus A dot C. Next हम लोग देखते हैं कि ए डॉट बी, ये जो ए डॉट बी है, अगर थीटा की वैल्यू जीरो से पाई बाई टू है, अब ये थीटा कहां से आ गया, तो आपको फर्स्ट लेक्चर में मैंने Dot Product पे बताया था कि ये जो ए डॉट बी होता है वो क्या होता है भाई, mod A mod B cos theta. तो मॉड ए और मॉड बी तो पॉजिटिव क्वांटिटी होंगे, ठीक है, मॉड ए और मॉड बी, ठीक है। तो बताइए कॉस थीटा जो होगा, कॉस थीटा पे इसका साइन डिपेंड कर रहा है, ए डॉट बी का साइन किस पे डिपेंड कर रहा है, कॉस थीटा पे डिपेंड कर रहा है। तो कॉस थीटा, तो थीटा अगर हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो, मतलब जीरो से पाई बाई टू के बीच में, मैं यहाँ पे पाई बाई टू को कंसीडर नहीं कर रहा हूं, देख सकते हो आप पाई बाई टू पे ओपन ब्रैकेट है, तो अगर जीरो से पाई बाई टू में होगा तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में कॉस थीटा तो पॉजिटिव होता है, इसलिए मैं बोल सकता हूं कि ए डॉट बी क्या होगा, पॉजिटिव होगा।
लेकिन वही मैं थीटा को अगर सेकेंड क्वाड्रेंट में ले लूं तो सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस थीटा क्या होता है भाई, निगेटिव होता है। क्या होता है, निगेटिव होता है। तो इस केस में ए डॉट बी क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये मॉड बी, मॉड ए और मॉड बी तो हमेशा पॉजिटिव होगा। अब थीटा को अगर मैं पाई बाई टू एग्जैक्टली ले लूं तो वो थीटा अगर पाई बाई टू है तो कॉस थीटा तो जीरो हो गया, तो जीरो हो गया तो ए डॉट बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या बोलता है देखिए, नेक्स्ट बोलता है अब ए डॉट बी के बारे में जान रहे हैं, ए डॉट बी कहां से कहां तक वेरी कर सकता है, ए डॉट बी कहां से कहां तक वेरी कर सकता है। बेसिकली मैं यहां पे आपसे पूछूं कि ए डॉट बी का मिनिमम वैल्यू क्या होगा और A dot B, A dot B का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा। तो अगर आप किसी भी क्वांटिटी का या किसी भी फंक्शन का या किसी भी चीज का अगर मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू पता है, मतलब आप बोल सकते हो कि ये क्वांटिटी मिनिमम वैल्यू से लेकर मैक्सिमम वैल्यू के बीच में लाई करेगी। तो यहाँ पे भी वही बात करने वाले हैं हम लोग। तो ए डॉट बी का, ए डॉट बी का मिनिमम वैल्यू क्या होगा, ए डॉट बी का minimum value, A dot B का मिनिमम, तो यहां से ए डॉट बी अभी जस्ट मैंने लिखा था mod A mod B cos theta, तो ये तो कांस्टेंट हो गए, तो वेरिएबल तो ये थीटा है ना भाई, थीटा क्या होगा, तो कॉस थीटा का मिनिमम वैल्यू क्या होता है, माइनस वन, क्या होता है, माइनस वन। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूं कि ए डॉट बी का मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगा, minus of mod A mod B, और मैक्सिमम वैल्यू के लिए कॉस थीटा क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो उस केस में मैक्सिमम वैल्यू क्या हो जाएगी, मॉड ए मॉड बी। तो क्या मैं बोल सकता हूं ए डॉट बी का जो वैल्यू होगा वो minus of mod A mod B से लेकर मॉड ए मॉड बी तक होगा? बिल्कुल होगा सर, क्योंकि यहाँ पे हमने जान लिया कि मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू क्या होता है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट चलते हैं। अब बताइए किसी भी Vector को, किसी भी Vector को जीरो Vector से Dot Product कर दें, किसी भी Vector को अगर जीरो Vector से Dot Product कर दे तो रिजल्ट क्या आएगा, ऑलवेज जीरो आएगा। क्या आएगा रिजल्ट, ऑलवेज जीरो आएगा। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या बोलता है, देखिए ये चीज तो देखा देखा लग रहा है ना दोस्तों, ए डॉट बी का जो डेफिनेशन हमने यूज किया था उसी से अगर आप कॉस थीटा को एक्सट्रैक्ट करते हो, कॉस थीटा को निकालते हो, तो कॉस थीटा क्या होता है, A dot B upon mod A mod B. तो ये वाला जो फॉर्मूला है ना दोस्तों, ये जो प्रॉपर्टी है बहुत काम का है, क्योंकि ये जो ये जो प्रॉपर्टी है वो आपको angle between the two vector निकालने में काम आएगी, to find the angle between two vector. कैसे, मान लो ए डॉट बी हो गया, मॉड ए मॉड बी पता है, तो डिवाइड कर दो ए डॉट बी को मॉड ए मॉड बी से, तो आपका कॉस थीटा निकल जाएगा। जब कॉस थीटा आ जाएगा तो उसका कॉस इनवर्स उसका एंगल दे देगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या बोलता है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी बोलता है अगर ए Vector परपेंडिकुलर है बी Vector का, मतलब ए और बी के बीच कितने एंगल बन रहे हैं, 90 डिग्री बन रहे हैं।
कितना एंगल बन रहा है, 90 डिग्री बन रहा है। तो कॉस 90 क्या होता है, जीरो होता है। जब कॉस 90 जीरो होता है तो ए डॉट बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बिल्कुल क्या हो जाएगा, ए डॉट बी बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब मैं इसका रिवर्स केस बोल रहा हूं, क्या मैं ये बोल सकता हूं, ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा और समझिएगा इस चीज को। अगर मैं आपसे बोलूं, कंडीशन में ये नहीं दे रहा हूं कि ए परपेंडिकुलर टू बी है, कंडीशन में ये आपको दे रहा हूं अगर ए डॉट बी जीरो है तो क्या आप हमेशा बोलोगे कि ये vector perpendicular to B vector है? नहीं, ऐसा ऑलवेज पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ये भी हो सकता है कि आइदर ए जीरो हो जाए, तो अभी हमने पढ़ा था कि जीरो वेक्टर को किसी वेक्टर के साथ Dot Product करते हो तो भी रिजल्ट जीरो आता है, तो उस केस में ये जीरो हो जाएगा। बी को भी जीरो ले लो तो भी ए डॉट बी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और एक स्पेशल केस अभी डिस्कस किए ही है कि थीटा अगर 90 डिग्री हो जाएगा तो ए डॉट बी वेक्टर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अगर ए डॉट बी वेक्टर बराबर जीरो है तो ये सिर्फ कहना कि ए परपेंडिकुलर टू बी होगा नहीं, उसके साथ आप ये भी कर सकते हो कि आइदर ए भी जीरो हो सकता है या बी भी जीरो हो सकता है। लेकिन अगर ए परपेंडिकुलर टू बी है तो always we will say that A dot A dot B vector is zero, ठीक है। तो ये चीज को समझिएगा, रिवर्स पॉलिसी है ना, वाइस वर्सा वाला यहाँ पे ना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी की और बात करते हैं। अब देखिए उसी तरह का चीज यहाँ पे मैं ये बोल रहा हूं B vector is equal to C vector, दो वेक्टर आपस में इक्वल है, बी वेक्टर और सी वेक्टर आपस में क्या है, इक्वल है। तो उस केस में क्या कर रहा हूं, दोनों साइड ए ए लगा दे रहा हूं, दोनों साइड ए डॉट मतलब बी और सी सिंस आपस में बराबर है, तो मैं क्या कर रहा हूं, ए वेक्टर को इससे भी Dot Product कर रहा हूं, ए वेक्टर को इससे भी Dot Product कर रहा हूं, तो एक तरह से सेम वेक्टर से Dot Product कर रहा हूं, तो वो रिजल्ट क्या होगा, इक्वल होगा। वो रिजल्ट क्या होगा, इक्वल होगा। मतलब अगर बी बराबर सी ले चुके हैं, बी वेक्टर बराबर सी वेक्टर ले चुके हैं, तो ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी होगा। लेकिन अब फिर से मैं रिवर्स रिजल्ट ले रहा हूं, ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी है, तो उस केस में क्या हो सकता है, क्या मैं हमेशा बोलूंगा बी बराबर सी है? नहीं। एक केस ये बोल सकते हैं कि आइदर ए को जीरो कर लो तो जीरो बराबर जीरो हो जाएगा। आइदर आप ये भी बोल सकते हो कि बी बराबर सी बोल दो, बी बराबर सी बोल दो, बी बराबर सी बोल दोगे मतलब कि ये दोनों भी रिजल्ट क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। और एक स्पेशल केस यहां से निकल के आएगा A perpendicular to B minus C vector. अब ये कहां से आ गई सर, तो ध्यान से देखिएगा, मैं ये बोल रहा हूं, ठीक है, कि अगर ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी है और हमें प्रूफ ये करना है कि ए वेक्टर परपेंडिकुलर है बी माइनस सी का, ये प्रॉपर्टी में है, कैसे देखिए, अब आर एच एस वाले को एल एच एस में ले जाइए, तो यहां से मैं बोलूंगा A dot B minus A dot C बराबर जीरो, बिल्कुल ठीक है। अब यहां से क्या करिए, सिंस ए वेक्टर तो दोनों में कॉमन दिख रहा है तो ए कॉमन निकाल लीजिए, तो यहां से मैं क्या बोलूंगा, A dot B minus C बराबर जीरो, देखिए ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ जैसा था, क्या किया, ए डॉट बी माइनस था तो फिर ए माइनस सी मतलब ए डॉट सी हो गया माइनस साइन के साथ, A dot B minus A dot C होगा ना। इसको अब जब आप ओपन करोगे, इसको जब ओपन करोगे तो यही चीज आएगा। तो मैंने इसको कंप्रेस फॉर्म में लिख दिया प्रॉपर्टी को यूज करके। तो क्या बात है, ये देखिए यहां से ये पता चल रहा है, ये वाला चीज से, ये वाला चीज से कि दो Vector का Dot Product जीरो हो रहा है, vector A and vector B minus C. जब दो Vector का Dot Product जीरो हो रहा है तो हम क्या बोल सकते हैं, Vector ए और बी माइनस सी Vector क्या आपस में परपेंडिकुलर है। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये ऐसे भी रिजल्ट आ सकता है। तो ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी है, तो सिर्फ ये नहीं बोल सकते कि बी बराबर सी है, ये भी बोल सकते हैं ए बराबर जीरो है, या फिर ये भी बोल सकते हैं A perpendicular to B minus C है। और ये एल एच एस और आर एच एस वाला चीज़ है ना दोस्तों, आप ये करना सीख जाइए, क्योंकि इसको यूज करके हम लोग बहुत सारे आगे क्वेश्चन JEE Main के, इवन बोर्ड के बहुत सारे अच्छे अच्छे ट्रिकी क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व करेंगे। अब देखिए आई कैप, जे कैप और के कैप के नाम के बारे में तो नाम आपने सुना ही होगा, और नहीं सुना होगा जिन्होंने वो सुन लीजिए कि आई कैप जे कैप क्या है, एक यूनिट Vector है। आई कैप जे कैप क्या है, यूनिट Vector है। किसके अलोंग, अब यूनिट Vector तो डायरेक्शन होना चाहिए। तो आई कैप क्या है भाई, I cap is a unit vector along X axis, unit vector along X axis, जबकि जे कैप क्या है, unit vector along Y axis, and K cap क्या है, unit vector along Z axis. ठीक है, ये यूनिट Vector है, आई कैप जे कैप क्या है, एक यूनिट Vector है। तो अब आई कैप को आई कैप के साथ Dot Product कर रहे हैं, जे कैप को जे कैप के साथ Dot Product कर रहे हैं, और के कैप को के कैप के साथ Dot Product कर रहे हैं। तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा, बिल्कुल वन आएगा। कैसे आएगा देखो, आई कैप और आई कैप क्या है, यूनिट Vector है, तो इसका मैग्नीट्यूड कितना होने वाला है, वन आने वाला है। तो I dot मतलब I cap dot I cap को आप ओपन करोगे तो mod of I cap, mod of I cap, ठीक है, इंटू क्या करने वाले हो, थीटा कितना वाला है, सेम Vector के बीच एंगल तो जीरो बनने वाला है, तो कॉस जीरो। या फिर आप देख सकते हो, इससे पहले प्रॉपर्टी मैंने पढ़ाया था, सेम Vector को अगर आप Dot Product करते हो, सेम Vector का आप Dot Product करते हो तो उस Vector के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर के बराबर आता है। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि इसको हम लिख सकते हैं मॉड आई कैप का whole square equal to mod J cap का whole square equal to mod K cap का होल स्क्वायर। तो मॉड ऑफ आई कैप कितना होता है, वन होता है, तो वन का स्क्वायर कितना होगा, वन होगा। तो इसी तरह से मैं बोल सकता हूं कि ये जो रिजल्ट है वो क्या आएगा, वन आएगा। तो सेम Vector मतलब सेम, यानी यहाँ पे मैं I cap I cap J cap J cap और के कैप कैप के कैप का अगर Dot Product लेता हूं तो रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा। रिजल्ट क्या आएगा, वन आएगा। अब मैं क्या कर रहा हूं, आई कैप जे कैप को Dot Product ले रहा हूं, आई कैप का Dot Product जे कैप के साथ, जे कैप का Dot Product के कैप के साथ और के कैप का Dot Product आई कैप के साथ। तो यहाँ पे यूनिट Vector तो था ही एक along X axis, Y axis, Z X axis, ये जो आई कैप जे कैप था, आपस में क्या है, तीनों परपेंडिकुलर है, क्योंकि X axis perpendicular Y axis और फिर परपेंडिकुलर जेड एक्सिस है। आपस में ये तीनों X axis, Y axis, Z axis क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि I cap is perpendicular to J cap, I cap is perpendicular to I cap और J cap is perpendicular to K cap. तो यहां से जब ये परपेंडिकुलर है तो उनके Dot Product क्या होंगे, जीरो होंगे। उनके Dot Product क्या होंगे दोस्तों, जीरो होंगे। तो याद रखिएगा अगर सेम के साथ Dot Product हो रहा है आई कैप आई कैप के साथ या जे कैप जे कैप के साथ तो वन आएगा, बट अगर आप जस्ट इसका जे कैप लेते हो आई कैप के साथ, जे कैप लेते हो के कैप के साथ, के कैप लेते हो आई कैप के साथ, तो रिजल्ट क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि आपस में ये परपेंडिकुलर है। अब ध्यान दीजिए, Dot Product निकालने का आपने एक तरीका सीखा था कि डिफिनेशन से कि मॉड मतलब sorry vector A dot vector B बराबर mod A mod B cos theta. तो वो तब निकालते थे जब हमको एंगल पता हो, थीटा एंगल पता हो, उस केस में हम लोग ए डॉट बी निकाल देते थे। अब देखिए Vector के फॉर्म में अगर आपको Vector ए दिया रहा है, मतलब Vector जो ए है वो आपको आई कैप जे कैप और के कैप फॉर्म में दिया रहा है, Vector बी है वो भी आई कैप जे कैप और के कैप के फॉर्म में दे रखा है। तो इस केस में आप कैसे निकालोगे ए डॉट बी? तो ए डॉट बी बेसिकली मतलब आप क्या कर रहे हो, मल्टीप्लाई कर रहे हो, क्योंकि ये तो स्केलर रिजल्ट देता है, तो बेसिकली क्या कर रहे हो, मल्टीप्लाई कर रहे हो। तो जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे तो A one B one plus A two B two plus A three B three होगा। अब ये कैसे आया देखो, ए वन आई कैप इसके साथ अगर मल्टीप्लाई हो रहा है तो बी वन आई कैप वाला ही सिर्फ रिजल्ट एक देगा, बाकी तो रिजल्ट जीरो देने वाला है, क्योंकि आई कैप का जे कैप के साथ जीरो होने वाला है, आई कैप का के के साथ क्या रिजल्ट होने वाला है, जीरो होने वाला है, तो सिर्फ और सिर्फ ए वन बी वन बचेगा। सिमिलर वे में ए टू जे कैप है वो बी टू जे कैप के साथ ही रिजल्ट देगा, ए टू बी टू, बाकी के साथ क्या देगा, जीरो देगा। उसी तरीके से A three K cap B three K cap के साथ ही ए थ्री बी थ्री का, बाकी के साथ क्या देगा, जीरो देगा। तो इसलिए मैं बोल सकता हूं, और ये आप याद रखिएगा, ये बहुत काम आएगा आप जब भी आप ये Dot Product लिखोगे तो, कि ए Vector और बी Vector दिया हुआ है तो उसके Dot Product क्या करना है, रिस्पेक्टिवली मल्टीप्लाई कर देना I cap I cap J cap J cap और के कैप के कैप वाले कंपोनेंट को। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या बोलता है दोस्तों, नेक्स्ट प्रॉपर्टी बोलता है मान लीजिए कोई एक लैम्डा स्केलर है, उसको मैं मल्टीप्लाई कर दिया ए Vector के साथ, मतलब डॉट ले लिया और फिर बाहर से Dot Product ले रहा हूं बी Vector के साथ, तो आप ये भी बोल सकते हो कि लैम्डा को बाहर निकाल दो क्योंकि वो स्केलर है, ए डॉट बी लिख लो और बाहर में लैम्डा लगा दो, या फिर <coughs> सॉरी ए डॉट लैम्डा को बी के साथ ला दो, रिजल्ट हमेशा क्या होगा, बराबर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए ये जो आइडेंटिटीज ऑन Dot Product है वो बहुत काम का है, बहुत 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 काम का है।
आप इस आइडेंटिटी से बहुत सारे क्वेश्चन बनाओगे, ठीक है। वैसे क्वेश्चन जो थोड़ा देखने में शुरू में आसान नहीं लगते बट बन जाते हैं। तो ये आइडेंटिटी दिमाग में रखिए और बहुत आसानी से क्वेश्चन सॉल्व होगा। अब ये आइडेंटिटी क्या कहता है, देखो vector A plus vector B का whole square, vector A plus vector B का होल स्क्वायर। तो ये कैसे आया होगा, जब ए प्लस बी वेक्टर को दो बार Dot Product किया होगा, तो जैसे ही आप उसको ओपन करोगे तो mod A square mod B square plus two times A dot B plus two times A dot B हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। उसी तरह से ए माइनस बी का होल स्क्वायर करूंगा तो A square B square minus two A B. Basically यहाँ पे ए डॉट बी लिखूंगा, ए बी डायरेक्ट नहीं बोल सकता हूँ, वेक्टर के टर्म में ए डॉट बी बात करूंगा, ठीक है। ये तो एक तरह से आप पढ़े भी होगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो यहाँ ध्यान रखिएगा ट्वाइस ए बी की जगह पे ट्वाइस ए डॉट बी लिखना है। अब मैं बात करूं A plus A vector plus B vector dot A vector minus B vector, तो ये क्या दिख रहा है, A plus B into A minus B, तो A square minus B square. तो बेसिकली आप ए डॉट ए करोगे तो क्या होगा, मॉड ए का whole square, B dot B करोगे तो क्या होगा, मॉड बी का होल स्क्वायर, तो मॉड ए का whole square minus mod B का होल स्क्वायर इसका रिजल्ट होगा। ये आइडेंटिटी है, कोई भी वैल्यू पुट कर लो बराबर आएगा। अब उसी प्रकार मैं ये बोल रहा हूं, देखो ये चीज को ध्यान से देखिएगा, mod of A plus B अगर बराबर है किसके, mod A plus mod B के। देखिए mod of A plus B बराबर है mod A plus mod B के, ठीक है। ये केसेस है, स्पेशल केस जा रहा है, तो उस केस में मैं बोलूंगा कि ए वेक्टर है पैरेलल टू बी वेक्टर। ऐसा क्यों, सोचिए थोड़ा, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड के लिए सोचिए कि मैं ये बोल रहा हूं mod of A plus B बराबर mod A plus mod B है, तो मैं बोल रहा हूं vector A parallel to vector B. ऐसा क्यों, देखिए ऐसा इसलिए हो रहा है दोस्तों कि यहां पे ये जो रिजल्ट है कैसे आया होगा। देखिए अक्सर मैं क्या करता हूं इस तरह की चीजों में स्क्वायरिंग करना चाहता हूं, ठीक है, क्योंकि हमको पता है कि मॉड ऑफ एनी वेक्टर के स्क्वायर कैसे आया होगा, दो वेक्टर को आपस में Dot Product कर दो। तो मैं अगर यहां से बोलूं कि mod of A plus B का होल स्क्वायर क्या बोलोगे, मॉड ए का होल स्क्वायर मॉड बी का होल स्क्वायर प्लस ट्वाइस, ठीक है, A dot B, A dot B, ठीक है। अब बोलिए ए डॉट बी। अब देखिए अगर मैं कॉस थीटा को <coughs> कॉस थीटा को वन ले लूं, कॉस थीटा को वन मतलब थीटा को क्या ले रहा हूं, जीरो ले रहा हूं, थीटा को क्या ले रहा हूं, जीरो ले रहा हूं, मतलब थीटा को जीरो ले रहा हूं। तो कहें पहले से कंसिडर कर लिया कि ये पैरेलल टू बी है। अगर थीटा को जीरो ले रहा हूं तो एक तरह से ये जो आर एच एस है वो क्या बनने वाला है, वो आर एच एस बनने वाला है मॉड ए का होल स्क्वायर plus mod B का होल स्क्वायर और plus twice mod A mod B, mod A mod B, ठीक है। और कॉस जीरो तो वन हो गया, तो twice mod A mod B. तो क्या मैं इसको बोल सकता हूं कि ये mod A plus mod B का होल स्क्वायर है। आर एच एस वाला पार्ट, आर एच एस वाला part mod A plus mod B का होल स्क्वायर हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको जैसे ही आप कॉस थीटा को वन करो तो ए डॉट बी को ओपन करोगे तो क्या होगा, ए डॉट बी बराबर mod A mod B cos theta, तो कॉस थीटा तो यहाँ कॉस जीरो है, कॉस जीरो बराबर वन, तो इसको मैं ट्वाइस ए डॉट बी को twice mod A mod B लिख सकता हूँ। तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो बेसिकली पार्ट है mod A square plus mod B square plus twice mod A mod B, एक तरह से क्या हो गया, mod A plus mod B का होल स्क्वायर हो गया। तो अब एल एच एस से इसको इक्वेट करिएगा तो यहाँ से ये क्या लिख रहा था, अब दोनों साइड आप क्या करिए, स्क्वायर को कैंसिल कर दीजिए। <coughs> तो दोनों साइड आप स्क्वायर को कैंसिल करिए, बेसिकली दोनों साइड आप स्क्वायर रूट ले लीजिएगा। तो मैं क्या बोल सकता हूँ, mod of A plus B is equal to mod of A plus mod of B. तो ये कब संभव हो पाया, ये कब पॉसिबल हो पाया, जब थीटा जीरो ले पाया, मतलब A parallel to B vector. In similar way आप इसको देखिए, mod of A plus B का होल स्क्वायर बराबर अगर mod of A square plus mod of B square हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ mod A square plus mod of B square हो रहा है, तो मैं बोल सकता हूं A perpendicular to B vector होगा। बहुत आसानी से बोल सकता हूं, क्योंकि यहां देखिए ना, ये वाला टर्म, ये वाला टर्म कैंसिल हो जाना चाहिए, ये वाला टर्म कैंसिल हो जाना चाहिए। तो ये वाला टर्म कैंसिल कब होगा, जब ए डॉट बी जीरो हो जाए, तब सिर्फ ये वाला बचेगा। तो ए डॉट बी जीरो मतलब A perpendicular to B vector. अब ये केसेस को देखिए, तो ये भी आपका काम का चीज है, ठीक है। ये केसेस को देखिए, ये आइडेंटिटी को, mod of A plus B बराबर mod of A minus B, mod of A plus B बराबर mod of A minus B. तो ये कब पॉसिबल है, mod of A plus B बराबर mod of A minus B कब होगा, जब ए परपेंडिकुलर टू बी होगा। अब ऐसा कैसे, ऐसा मैं कैसे बोल सकता हूं, तो देखिए दोनों का फिर से आप स्क्वायरिंग कर दीजिए। आप mod of A plus B, क्योंकि इसके बारे में आइडेंटिटी क्या जानते हैं, यही आइडेंटिटी जानते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब mod of A plus B का होल स्क्वायर, तो यही सिर्फ जानते हैं। तो Vector के लिए यहाँ पे जो आइडेंटिटी है ना, वो आपको दिख रहा होगा कि उसके Dot Product से, उसके मैग्नीट्यूड के स्क्वायर करने से बहुत आसानी से मिल रहा है सारा रिजल्ट। <coughs> तो इसका आप निकालोगे तो क्या लिखोगे, mod A square mod B square twice A dot B ठीक है। अब A vector minus B vector का होल मॉड का होल स्क्वायर लिखोगे तो ये क्या लिखोगे, mod A square plus mod B square minus twice A dot B. अब ये दोनों बराबर कब होगा, ये दोनों बराबर कब होगा, जब ये वाला टर्म दोनों में रहे ही ना, ये ना रहे या जीरो के बराबर हो जाए, ना रहे मतलब जीरो के बराबर हो जाए। तो ये जीरो कब होगा, मतलब हम ये बोल रहे हैं ए डॉट बी जीरो कब होगा, जब ए परपेंडिकुलर टू बी होगा। उस केस में दोनों का जो वैल्यू होगा, इसका भी वैल्यू और इसका वैल्यू किसके बराबर होगा, mod of A square plus mod of B square के बराबर। तो हो गया ना, मॉड ऑफ ए प्लस बी बराबर mod of A minus B, square बराबर मतलब वो चीज भी बराबर, दोनों से स्क्वायर रूट कैंसिल, दोनों से स्क्वायर रूट ले लो दोनों साइड, तो ये वैल्यू बराबर हो जाएगी। तो ये तभी बराबर हो पा रही है जब ये वाला चीज वैलिड हो रहा है, ए परपेंडिकुलर टू बी। तो ए परपेंडिकुलर टू बी के केस में ये आइडेंटिटी आपका होल्ड करेगा। ठीक है, चलिए हम लोग अब अगले चलते हैं और एक क्वेश्चन करते हैं, देखिए क्या क्वेश्चन बोलता है। क्वेश्चन को पढ़िए दोस्तों। क्वेश्चन बोल रहा है कि vector A, vector B and vector C are the unit vector such that vector A plus vector B plus vector C equal to zero vector, then write the value of A dot B, B dot C और plus C dot A. A dot B plus B dot C plus C dot A बोला है। तो गिवन देखिए क्या दिया है, पहले क्वेश्चन से गिवन लिखना सीखिए। क्वेश्चन बोल रखा है कि ए बी सी है वो यूनिट वेक्टर है, मतलब मॉड ए, मॉड बी और मॉड सी तीनों बराबर होंगे, और वो किसके बराबर होंगे, वन के बराबर होंगे, क्योंकि ये यूनिट वेक्टर है। और गिवन क्या दे रखा है, गिवन दे रखा है mod sorry vector A plus vector B plus vector C बराबर जीरो है। अब यहां से आपको, इससे आपको सोचना है A dot B, B dot C और सी डॉट ए सोचना है। तो ये लग नहीं रहा है कि A plus B plus C का होल स्क्वायर में ये A dot B, B dot C और सी डॉट ए आता है, एक तरह से सोचिए। तो ये कैसे आया होगा होल स्क्वायर करने पे? तो मैं यहाँ सिर्फ और सिर्फ यही करने वाला हूं, अभी जस्ट मैंने बताया बहुत सारे क्वेश्चन इसके स्क्वायर करने पे बन जाएंगे। तो इस वेक्टर का स्क्वायर कर दे रहा हूं, तो ये वेक्टर का स्क्वायर कब हो रहा होगा, जब vector A plus vector B plus vector C दो बार, मतलब ये मल्टीप्लाई ऐसे हुआ, Dot Product जैसा मल्टीप्लाई हुआ होगा, ऐसे हुआ होगा। अब ये दोनों वेक्टर को आप मल्टीप्लाई कर दो, जैसे ही आप मल्टीप्लाई करोगे आपस में तो ए डॉट ए बनेगा। तो ए डॉट ए क्या होता है, मॉड ए का होल स्क्वायर, ठीक है। उसी प्रकार आप देखोगे तो यहां से एक ये बनेगा बी डॉट बी बनेगा, एक क्या बनेगा सी डॉट सी बनेगा, ठीक है। और यहां से आपका क्या बनने वाला है, twice of A dot B, B dot C और सी डॉट ए बनेगा कि नहीं। आप ये पढ़े होगे identity A plus B plus C का होल स्क्वायर, बस वही करने वाले, ठीक है। तो यहां पे ये चीज बन गया, तो ए डॉट मतलब vector A dot vector A क्या होगा, मॉड ए का होल स्क्वायर, ठीक है। और ये क्या होगा, Vector बी, तो मॉड बी का होल स्क्वायर, मॉड सी का होल स्क्वायर, और ये तो हमको चाहिए ही, ये वाला चीज़ क्या है, ये वाला हमको चाहिए। तो ये सपोज करिए जो हमको चाहिए इसको मैं एक्स मान ले रहा हूँ, इसको क्या मान ले रहा हूँ, एक्स मान ले रहा हूँ फिलहाल के लिए, एक्स का वैल्यू चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा ट्वाइस एक्स, ये क्या हो जाएगा ट्वाइस एक्स। और बताइए A plus B plus C का होल स्क्वायर, तो A plus B plus C जो Vector है उसके वैल्यू कितने हैं, जीरो, तो जीरो का होल स्क्वायर करोगे तो क्या होगा, जीरो ही आएगा। तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ कि जो टू एक्स होगा, अब देखिए इसको चलिए यहीं पे पुट कर देते हैं, ये तो जीरो हो गया रिजल्ट। Vector ए का मैग्नीट्यूड का होल स्क्वायर तो वन, वन का होल स्क्वायर तो वन ही होगा, वन अगेन वन, और ये टू एक्स। तो क्या मैं बोल सकता हूँ जो टू एक्स होगा वो माइनस थ्री के बराबर होगा, तो एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ से एक्स क्या होगा माइनस थ्री बाई टू के बराबर होगा। और एक्स ये क्या है, एक्स किसको माना था, A dot B plus B dot C plus C dot A, तो यही रिजल्ट आपको निकालना था। तो इसका आंसर कितना हो गया दोस्तों, माइनस थ्री बाई टू। ये आपका क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में CBSE वाले के लिए पूछा गया था, तो ये सॉल्व हो गया दोस्तों। कैसे सॉल्व किए, मैं ये दोनों को क्या कर दिया, स्क्वायर कर दिया, क्योंकि स्क्वायर करने पे ही इस तरह का सिमिलर टर्म आने वाला है। तो आप इस तरह की चीज़ को क्वेश्चन को करिए, प्रैक्टिस करिए, ठीक है। और आशा करते हैं आपको ये वाला session properties of dot product बहुत अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स, जितने भी डाउट है, जो भी डाउट हो रहा होगा आप उसको कमेंट के माध्यम से लिख सकते हैं और सजेशन भी दे सकते हैं दोस्तों। तो थैंक यू दोस्तों, मिलेंगे हम लोग अपने नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, अपना हेल्थ का ख्याल रखें और अच्छे से प्रैक्टिस करते रहें दोस्तों, ठीक है। बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you.